नमस्ते मैं हुपाल रुहाद की और आज मैं आपके साथ बात करना चाहती हूँ about the three cities of Pakistan जी हाँ सबसे पहले मैं बात करना चाहती हूँ about Rawalpindi कहा जाता है कि Rawalpindi is named after a Hindu warrior ruler of Mewar in 780 called as Bappa Rawal और ये भी कहा जाता है कि Arabs were so scared of Bappa Rawal that उन्होंने 400 साल तक भारत पर आकरमन नहीं किया अब ये information मुझे कोई भारत के history book से नहीं मिली बलकि social media से मिली है इसलिए मैं ये information आपके साथ share कर रही हूँ कृपा करती हूँ कि आप भी ये information को search करेंगे साथ साथ में ये information भी हमें social media से मिली है कि सईद मोहमद लतीफ की एक book जिसका नाम था Lahore, Its History, Architectural Remains and Antiques उस book के अंदर लिखा गया है कि Lahore and Kasaur of Pakistan were named after Bhagwan Ram's son Love and Kush Love and Kush became rulers after Bhagwan Ram and founded the cities of Lavapuri जो आज की तारीक में Lahore है and Kasaur ये भी कहा जाता है कि there is a temple of love जो Bhagwan Ram के son थे in Lahore और ये temple हमको Google Maps पे दिखता है तो obviously ये सारी information मैं आपके साथ इसलिए share कर रही हूँ क्योंकि कुछ लोग obviously गलक narrative spread करना चाहते हैं कुछ लोग obviously कश्मीरी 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 Muslims का drama करना चाहते हैं और ये कुछ लोग Islamist thought process रखने वाले पाकिस्तानी Muslims हैं पाकिस्तान जिसका निर्मान हुआ 1947 में धर्म के आधार पर क्योंकि मुहमद अली जिन्ना एक Islamist सोच रखते थे जहां पे वो बाकी भारतियों लोगों के साथ नहीं रहना चाहते थे उन्होंने एक Islamic देश का निर्मान किया वो Islamic देश जिसके हाँ Minority का नामों निशान नहीं है आज की तारीक में जैसे के Hindus और Six मगर obviously भारत को सब लोग secular देश कहते हैं और भारत की secularism के ओपर सवाल उठाया जाता है जब Article 370 को भारत का सविधान constitutionally eradicate करता है तो obviously ये secularism के ओपर बात करने वाले लोगों से मैं सिरफ एक सवाल पूछना चाहती हूँ पाकिस्तान जो बना धरम के आधार पर एक Islamic देश जहाँ पे minority Hindu और Sikh है जो ना के बरावबर है मगर वो धरम के लोगों को minority कहा जाता है मगर इंडिया जो आज की तारीक में Hindu देश नहीं है उसके बावजूद बहुत सारे धरम के लोगों को minority का tag दिया जाता है जिसकी वज़े से उनको minority benefits मिलते हैं तो अगर आप धरम कुछ धरम के लोगों को minority का tag देना चाते हैं और इस minority के tag तहत वो फायदे उठाना चाते हैं तो फिर आप भारत को एक Hindu देश गोशित करिये क्योंकि पाकस्तान भी एक Hindu प्रदेश था कश्मीर भी एक Hindu प्रदेश था और बाकी देश बाकी जो प्रदेश है भारत के अंदर वहां भी Hinduism ज़ादा follow किया जाता है as per the statistics मगर इसके वावजूर आप भारत को Hindu देश नहीं गोशित करते हैं आप भारत को secular देश गोशित करते हैं तो आप भारत के अंदर विबिन धर्म के लोग जो रहते हैं उनके उपर minority का tag हटा दीजिए क्योंकि minority का tag आप उन धर्म के लोगों को दे सकते हैं जिस देश के अंदर एक country religion होता है मगर obviously भारत एक Hindu देश नहीं है as per liberals and Pakistani तो obviously भारत एक secular देश है तो अगर भारत एक secular देश है तो minority का tag हटाईए उन धर्म के लोगों के उपर से जिन धर्म की population हिंदू उसे कम है क्योंकि इस देश के अंदर सब धर्म के लोग समान है नमस्कार